अगर आप टैरो में ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ सवाल हैं, कुछ डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, I also have a free webinar on this, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी सवाल हैं वो क्लियर हो जाएंगे, या फिर आप डायरेक्टली हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो जो भी आपके लिए कन्वीनियंट है वो आप कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2024 की लव टैरो रीडिंग। चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो सबसे पहला आप लोगों के लिए कार्ड मुझे दिख रहा है the wear and tear of time. और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले आप महसूस कर रहे हैं, या फिर देखिए आपके Partner के भी मैं कार्ड्स देखूं तो आपके बीच में रहते हुए दिख रहे हैं। आपके Partner के लिए टू ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे किसी तरीके का डिस्टेंस या तो आपके Partner जानबूझ के क्रिएट कर रहे हैं या फिर उनको भी लग रहा है कि आप दोनों के बीच में आ रहा है। और देखिए आपके Partner के कार्ड्स हम बाद में देखेंगे और डिटेल में मैं आपको बताऊंगी। फिलहाल आपके लिए यहाँ पे the wear and tear of card का कार्ड कहता है कि कहीं you know जो टाइम के साथ इश्यूज मसले होते हैं, जैसे होता है ना हर चीज़ एक मेंटेनेंस मांगती है, हमारा घर, हमारी बॉडी टाइम के साथ थोड़ा सा उसमें इफेक्ट आता है। और जैसे घर को हम पेंट पॉलिश कराते हैं, खुद के लिए हम एक्सरसाइज करते हैं, तो हमें मेंटेन करना पड़ता है और इसी तरीके से मेंटेनेंस करनी पड़ती है। और इसी तरीके से देखिए Relationship में भी मेंटेनेंस चाहिए होती है। With due course of time थोड़ी सी बोरियत आ जाती है, चीज़ें मोनोटनस हो जाती हैं, या फिर अगर आप अभी-अभी भी एक दूसरे से कनेक्ट हुए हैं तो भी कहीं you know कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं और काफ़ी टाइम से हैं, तो फिर टाइम की वजह से एक इश्यूज मसले रह रहे हैं, यानी कि आपका Relationship मेंटेनेंस मांगता है, कुछ करना है जिससे कि एक एक्साइटमेंट, एक एंथुजियाज्म इस Relationship में आए। और यहाँ पे देखिए सिक्स ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो आप पुरानी बातों पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, या फिर कोई पास्ट से इंसान आपकी लाइफ में आ रहा है, या फिर पास्ट किसी Relationship पे आप फोकस कर रहे हैं। यहाँ पे कुछ Capricorns के लिए लिटरली हो सकता है आपके एक्स हैं वो आपसे कनेक्ट कर रहे हैं, या फिर आप उनके बारे में सोच रहे हैं, या फिर आप कनेक्ट कर रहे हैं। तो अगेन देखिए, पास्ट की कोई सिचुएशन, इंसान आपको किसी लेवल पे इम्पैक्ट कर रहा है या फिर इफेक्ट कर रहा है, या फिर आप ही पुरानी बातों के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, पुरानी मेमोरीज पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और कहीं इमोशनली किसी लेवल पे लो भी फील करते हुए दिख रहे हैं। द इनिशियल डिफ़िकल्टी का कार्ड कहता है आपको ऐसे लग सकता है कि भाई बहुत मसले हैं, बहुत डिफ़िकल्टीज़ हैं और कहीं देखिए इन्हीं डिफ़िकल्टीज़ को आप डील तो करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं डील कर पा रहे हैं। कुछ Capricorns के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि एक मूवमेंट, एक शिफ्ट लाने की ज़रूरत है, चीज़ों को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। थोड़ा सा स्टक भी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं और एक मूवमेंट, एक शिफ्ट लाना तो चाह रहे हैं लेकिन नहीं ला पा रहे हैं। बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील तो करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। एक क्लैरिटी अगेन मैं कहूँगी चाह रहे हैं लेकिन क्लैरिटी नहीं आ पा रही है। एंड थोड़े से इम्पल्सिव आप होते हुए दिख रहे हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी आप करते हुए दिख रहे हैं, या फिर जल्दी जल्दी चीज़ों को करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं और बहुत एक you know mind में कंफ्यूजन भी मैं कह सकती हूँ आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship से मूव ऑन करना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि ट्रैवल करना चाह रहे हैं और इन्हीं दोनों चीज़ों से रिलेटेड या फिर किसी भी मूवमेंट से रिलेटेड इश्यूज, मसले आप मिड मे में फेस करते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए इन्हीं वजह से या फिर अदरवाइज आपको ऐसा लग सकता है कि भाई बहुत प्रॉब्लम्स हैं, बहुत डिफ़िकल्टीज हो रही हैं, बहुत अड़चने आ रही हैं। अब देखिए जो भी एक्सटर्नल फ्रंट में हो रहा है उसको लेकर हम खुद को क्या कहते हैं वो बहुत कुछ हमारी लाइफ में डिटरमिन करता है। चैलेंजेस और छोटे मोटे इश्यूज, मसले, ये ज़िंदगी का हिस्सा है। जैसे हम घर से बाहर निकलते हैं, रेड लाइट मिलती है, खड्डे मिलते हैं, ट्रैफिक जाम मिलता है और इन चीज़ों से घबरा के अगर हम यू टर्न ले लें और वापस घर चले जाएं तो फिर कभी भी जहां हम जाना चाहते हैं नहीं पहुंच पाएंगे। इसी तरीके से लाइफ में जो भी काम हम करते हैं, छोटे मोटे इश्यूज, मसले होते हैं, इनसे हम घबरा जाते हैं या फिर माइंड में इनको बहुत बड़ा बना लेते हैं तो फिर हम बहुत परेशान होते हैं और कहीं you know हम इनके लिए एक एक्सेप्टेंस रखते हैं, खुद को बोलते हैं ये तो ज़िंदगी का हिस्सा है, कोई बात नहीं, झेल लेंगे, हो जाएगा, तो हम इन चीज़ों से बाहर भी निकल जाते हैं। और देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ बहुत बड़ा इशू, मसला हो रहा है, क्योंकि ये मंथली रीडिंग है तो जनरली छोटे-मोटे इश्यूज, मसले ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है।
एंड कहीं इन्हीं सब रीजंस की वजह से या फिर अदरवाइज एंड मे के लिए आप लोगों के लिए लिमिटेशन का कार्ड कहता है थोड़ी सी एक हेल्दी बाउंड्रीज आप बना रहे हैं, बनाना चाह रहे हैं, खुद को लिमिट करना चाह रहे हैं, खुद को रिस्ट्रिक्ट करना चाह रहे हैं, या फिर कुछ Capricorns के लिए हो सकता है बहुत लिमिटेशंस, बहुत रिस्ट्रिक्शंस आप महसूस कर रहे हैं। अब ये लिमिटेशंस, ये रिस्ट्रिक्शंस सब Capricorns के लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए सोसाइटी, रिलीजन, आपके फैमिली मेम्बर्स की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस रह सकती हैं, कुछ के लिए आपका नेगेटिव थॉट प्रोसेस हो सकता है, आपका नेगेटिव बिलीफ सिस्टम हो सकता है, उसकी वजह से लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस रह सकती हैं। और कुछ के लिए जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, आप जानबूझ के एक हेल्दी बाउंड्रीज, एक you know limitations अपने लिए क्रिएट कर रहे हैं, यानी कि खुद को थोड़ा सा आप लिमिट कर रहे हैं, रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं। सरफेस लेवल के लिए थ्री ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है आप शायद ज़्यादा सोशलाइज करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या फिर कर भी रहे हैं तो इसको एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कोई celebration, get together, reunion end May में या मे मंथ में है, आप उसमें पार्टिसिपेट या तो नहीं कर रहे हैं या फिर कर भी रहे हैं तो उतना एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि Partner से आप किसी अपने फ्रेंड, किसी अपने दोस्त के थ्रू कनेक्ट करना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए, जैसे मैंने अभी आपको बताया, टू ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक डिस्टेंस या तो जानबूझ के क्रिएट कर रहे हैं या फिर उनको ऐसा लग रहा है कि आपके और उनके बीच में एक डिस्टेंस, एक दूरी आ रही है। और देखिए कहीं डीपर लेवल के लिए नरिशमेंट का कार्ड कहता है बहुत एक हेल्दी नरिशिंग Relationship वो चाहते हुए दिख रहे हैं। उनको ऐसा लग रहा है कि भाई वो किसी टॉक्सिक Relationship में नहीं जाना चाहते हैं या फिर किसी भी तरीके के इश्यूज, मसले नहीं चाहते हैं। अगेन कहूँगी एक हेल्दी नर्चरिंग या फिर नर्चरिंग Relationship वो चाहते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए उनके भी बहुत सारे फियर्स हो सकते हैं, बहुत सारे फोबियाज हो सकते हैं, पास्ट एक्सपीरियंस भी, एक्सपीरियंसेस भी हो सकते हैं। क्योंकि अगर हमारा पास्ट में किसी के साथ Relationship ठीक नहीं है ना, तो वो हमारे मन में बैठ जाता है और हम उसी के ही बेसिस पर करंट Relationship में भी चीज़ों को डील करते हैं। यानी कि अगर पास्ट Partner ने कुछ भी चीज़ को बहुत बड़ा बनाया या फिर चीटिंग करी, चीटिंग सिर्फ एक एग्जाम्पल है, तो करंट जो Partner होते हैं यानी कि आप हैं, उनको भी वो छोटी-छोटी चीज़ों में डाउट कर सकते हैं। Again this is only and only a example कि कैसे पास्ट Relationship करंट Relationship को इफेक्ट कर सकता है। तो देखिए ये एक रीज़न हो सकता है। और फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, सब Capricorns के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे।
लेकिन यहाँ पर the moon and fear of love के कार्ड्स कहते हैं बहुत एक कंफ्यूजन, बहुत एक फियर, बहुत एक इनसिक्योरिटी वो महसूस कर रहे हैं। फियर ऑफ लव का कार्ड कहता है या तो प्यार से ही डरते हैं या फिर उनके सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस ऐसे हैं वो उनसे डरते हैं। तो लव Relationship से रिलेटेड मन ही मन एक फियर है और बहुत एक कंफ्यूजन रहती हुई दिख रही है, इनसिक्योरिटीज़ रहते हुए दिख रहे हैं, क्लैरिटी नहीं रहती हुई दिख रही है। हालांकि देखिए द हेरोफेंट का कार्ड कहता है कि वो स्टेबिलिटी चाहते हैं, वो सिक्योरिटी चाहते हैं। नरिशमेंट का कार्ड भी यहाँ पर कहता है कि बहुत एक नर्चरिंग, नरिशिंग, हेल्दी Relationship चाहते हैं, लेकिन उनके कहीं कुछ फियर्स भी Relationship में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हैं। और कहीं देखिए एंड मे में उनकी एनर्जीज थोड़ी सी बेहतर हो सकती हैं। मिड मे में एक्सट्रीम एक फियर, एक्सट्रीम एक डर, इनसिक्योरिटीज वो महसूस कर रहे हैं और हो सकता है कि वो कहीं एंड मे में इन सब चीज़ों से खुद को निकाल रहे हैं। और हेरोफेंट का कार्ड देखिए स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी की तो बात करता ही करता है, लेकिन बहुत रिजिड, फिक्सेटेड भी कुछ चीज़ों को लेकर होने की बात करता है। तो थोड़े से स्टबन, ज़िद्दी भी एंड मे में अपनी किसी बात के लिए या फिर किसी भी चीज़ को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। सोसाइटी, रिलीजन, घर के उनके बड़े उनके लिए काफ़ी अहम रहते हुए दिख रहे हैं। एंड कहीं देखिए रिसेप्टिविटी का कार्ड कहता है कि कहीं थोड़ा सा जो भी वो चाह रहे हैं उसके लिए रिसेप्टिव भी होते हुए दिख रहे हैं। तो मैं यही कहूँगी कि एंड मे में उनकी एनर्जीज किसी लेवल पे बेहतर हो सकती हैं, लेकिन फिर से साथ ही साथ थोड़े से ज़िद्दी, स्टबन, फिक्सेटेड, रिजिड होते हुए दिख रहे हैं। रिलीजन, सोसाइटी, जो उनके घर के बड़े हैं, ट्रेडिशन, कल्चर को अहमियत देते हुए दिख रहे हैं। और मैरिज कुछ के लिए हो सकता है, कुछ के लिए स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी चाहते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं Capricorns की मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है लिबरेशन, और ये कार्ड कहता है कि जो भी इश्यूज, मसले आप दोनों के बीच में रह रहे हैं, जो कि हमने देखा you know आप दोनों के कार्ड्स में की हैं, उनसे छुटकारा मन ही मन आप दोनों पाना चाह रहे हैं। लिबरेशन का कार्ड फ्रीडम की बात करता है, तो उनसे खुद को, इस Relationship को फ्री करना चाह रहे हैं, या फिर आप दोनों में से कोई एक you know किसी भी लेवल पे एक फ्रीडम, एक लिबरेशन चाहते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए लिबरेशन अगेन किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो सकती है, negative thought process, negative belief system, या फिर जो भी चीज़ रिस्ट्रिक्ट कर रही है, लिमिट कर रही है उससे। और कुछ के लिए, या फिर मैं कहूँगी इक्का दुक्का के लिए इस Relationship से भी रिलेटेड हो सकता है। एक फ्रीडम चाह रहे हैं, यानी कि एंड करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। ये इक्का दुक्का की बात है क्योंकि यहाँ पे कोई भी ब्रेकअप का कार्ड नहीं है।
बट अदरवाइज फिर से कहूँगी एक फ्रीडम चाहते हुए दिख रहे हैं। सरफेस लेवल के लिए क्वीन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि पूरे ही मई मंथ में कहीं इमोशंस, फीलिंग्स मिसिंग रहते हुए दिख रही हैं। आप दोनों की मैं एनर्जीज देखूं तो आप दोनों कहीं स्टार्टिंग में में इमोशनल सेंटिमेंटल ज़रूर हो रहे हैं और आपके Partner के लिए मिड मई में भी वो एनर्जीज रह रही हैं, लेकिन कंबाइंड एनर्जीज जब हम देखें तो कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक ज़्यादा होते हुए दिख रहे हैं और कहीं देखिए डीपर लेवल के लिए कंप्लीशन का कार्ड कहता है मन ही मन आप दोनों ही एक दूसरे का साथ चाह रहे हैं, एक दूसरे के साथ लॉन्ग टर्म कमिटमेंट चाह रहे हैं, या फिर you know जो भी इश्यूज मसले हैं उनको एंड करके एक नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं, कहीं चीज़ों को बेहतर करना चाह रहे हैं। और शायद इसीलिए देखिए यहाँ पे the present moment and two of swords reverse के कार्ड्स कहते हैं कि पुरानी बातों को भुला के और फ्यूचर पे ज़्यादा ना फोकस करके प्रेजेंट मोमेंट पे फोकस करके चीज़ों को बहुत नज़ाकत के साथ डेलिकेटली हैंडल करते हुए जो एक डिसीजन चॉइस आप दोनों नहीं ले पा रहे थे, नहीं ले रहे थे, उसको लेना चाह रहे हैं, या फिर जो भी चीज़ें स्टक कर रही हैं, जो भी चीज़ों की वजह से अटक रहे हैं, आगे नहीं ये Relationship बढ़ पा रहा है, उनमें से इस Relationship को बाहर निकालना चाह रहे हैं। यहाँ पे देखिए टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि पीछे या फिर मिड मई तक आप दोनों ही कुछ चीज़ों को देख के अनदेखा कर रहे थे, कुछ चीज़ों को सुन के अनसुना कर रहे थे और कहीं डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे थे, कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे, तो एंड मे में कहीं इन्हीं एनर्जीज से खुद को बाहर निकालते हुए दिख रहे हैं। और इस हिसाब से देखें तो बहुत ग्रेट ये पीरियड नहीं रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि अभी पूरी तरीके से आप उस एनर्जी से जो परेशान कर रही थी निकले नहीं हैं। बट देखिए एक कोशिश जब हम करते हैं उन एनर्जी से बाहर निकलने की तो वो भी एक बहुत अच्छा फेज़ होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं देखिए हम एफर्ट कर रहे हैं और जब हम एफर्ट कर रहे होते हैं नेगेटिव एनर्जी से या फिर इनडिसाइसिवनेस, इन एक्शन वाली एनर्जी से खुद को बाहर निकालने की एक उम्मीद आती है, एक होप आती है, जो कि हमें बहुत एक बेहतर फीलिंग देती है, जो कि कहीं ना कहीं अगेन कहूँगी एक हमें बेटर फीलिंग देती है। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए मई 2024 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।